हेलो गुड इवनिंग गाइस चलो आज जो है अ, हम लोग जो है फोर्थ पार्ट जो है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म का कंप्लीट कर चुके थे। अब अपन चलते हैं फिफ्थ पार्ट में। अ, यहाँ पे थोड़ा सा मैं अ, अ, उस पेज पे फिर से आना चाहूँगा जहाँ पे हम लोगों ने एंड करी थी। कंडीशन क्या है कि जैसे ही अपन आगे की तरफ बढ़ते जाएँगे तो वहाँ पे थोड़ा सा इस पेज में अ, दिखेगा कि यहाँ पे दोनों के दोनों चीज़ आपको दिख रहा होगा कि मतलब कि अ, हम लोगों ने बात करी कि दो तरह का जो है मैमल्स है, प्राइमेट है और नॉन प्राइमेट है। तो प्राइमेट के कंडीशन में हमने बात करी कि भैया प्राइमेट क्या करते हैं कि उसमें एक स्पेशल चेंजेज होते हैं जिसके लिए आपको बात करा गया था कि स्पेशल चेंजेस के बाद क्या था। स्पेशल चेंज में क्या था कि कंडीशन क्या है कि इसमें इसमें जैसे ही प्राइमेट की अपन बात करते हैं तो प्राइमेट के कंडीशन में आपको आ, मतलब कि वो चीज़ें दिखा कि जो आ, मतलब कि रिप्रोडक्शन से रिलेटेड सारे के सारे एस्पेक्ट में हमने बात करी कि प्राइमेट के कंडीशन में मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है जो ईच एंड एवरी मंथ होता है, लेकिन वही नॉन प्राइमेट के सिनेरियो में क्या होता है, नहीं होता है, मतलब कि उसमें ओएस्ट्रस साइकिल होता है। इसकी मैच्योरिटी लेट मैच्योरिटी है, मतलब कि फीमेल की कंडीशन और मेल की कंडीशन में मैच्योरिटी दोनों की अलग-अलग है, बट उसकी कंडीशन में जो है उसकी मैच्योरिटी अर्लियर है, उसकी लाइफ स्पेन भी थोड़ी सी लिटिल बिट क्या है, कम है, ठीक है। अब कंडीशन क्या है कि जैसे अपन बात करें कि भाई आ, ये जो है मतलब कि इसका आ, दूसरे नॉन प्राइमेट के कंडीशन में, तो यहाँ पे प्राइमेट वाले में कंडीशन क्या है कि जो एमसी होती है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, वह ईच एंड एवरी मंथ होता है और 28 डेज का होता है, और यहाँ पे ये चीज़ें नहीं दिखती। वहाँ पे क्या होता है, एक पीरियड होता है जिसे हीट पीरियड बोलते हैं, कि मतलब उस समय मतलब कि क्या करते हैं, कैटल जो है एक इंडिकेशन देता है बाय द वॉइस या बाय द वॉइस सिंपली। तो उस कंडीशन में क्या करते हैं कि लोग बाग जो है इंडिकेट कर लेते हैं जो भी कैटल को रखते हैं घर में और मतलब कि डोमेस्टिकेशन के लिए, तो वो सब सब जानते हैं। तो यहाँ पे हमने कहा कि मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है प्राइमेट के कंडीशन में, यहाँ पे नॉन प्राइमेट के कंडीशन में क्या होता है, ओएस्ट्रस साइकिल होता है, जिसकी कंडीशन में यहाँ पे one two third three days क्या होता है, through out the bleeding phase होता है। इसमें ब्लीडिंग के कंडीशन में क्या होता है कि आपका एंडोमेट्रियम जो inner lining of the uterus है उसमें वो जो है लास्ट में जैसे कंसीव नहीं हुआ, मतलब कि स्पर्म और ओवम का फ्यूजन नहीं हुआ, दैट मीन्स कि फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, तो उस कंडीशन में क्या होते हैं कि वो मतलब कि इंटरनल लेयर जो है, इंटरनल वॉल जो है यूट्रस का, वो डिग्रेड होकर के क्या होता है, टूटने लगता है। It's a deposition of the progesterone, समझ में आ रहा है। तो मतलब कि प्रोजेस्ट्रॉन के डिपोजिशन है बिल्कुल बिल्कुल आ, आ, मतलब कि वो क्या होते हैं, डिग्रेड होकर के ऐसा डेड ब्लड वेजाइना के थ्रू बाहर आते हैं। तो कंडीशन क्या है कि यहाँ पे अपने क्या है कि जो भी वन टू थ्री डे जो मेंस्ट्रुअल साइकिल का होता है, ब्लीडिंग फ़ेज़ होती है, that is present in a primate, but non primate के कंडीशन में क्या होते हैं कि जो भी होते होंगे थोड़ा बहुत लिटिल बिट, बट उसके अंदर में ही वो सारे चीज़ें क्या होता है, रीअब्जॉर्ब हो जाता है। यहाँ पे मैचुरेशन की बात कर लिया, फिर जो है अपन बात किया किसका कि इसमें जैसे ही अपन बात करें कि इसके कंडीशन में क्या है कि जब हमें दोनों के दोनों मेल और फीमेल के मैचुरेशन की बात करें तो थोड़ा थोड़ा लिटिल बिट डिफरेंस था, यहाँ पे क्या अर्लियर था। और इस जगह पे अपन बात करें कि प्राइमेट के कंडीशन में, तो प्राइमेट में जैसे ही बात करेंगे कि इसका एक फेज है जो जो फोर्टीन्थ डे, मतलब कि fourteenth day of MC menstrual cycle का चौदहवां दिन एक फ़ेज़ आता है जिसको बोलते हैं ओवुलेशन फ़ेज़। इस समय क्या करती है फीमेल एग देती है और इसकी कंडीशन में क्या होता है, एक पीरियड आता है जिस पीरियड को बोलते हैं हीट पीरियड, ठीक है ना, हीट पीरियड। तो अब अब दूसरी डिफरेंसेस अपन तीसरी तीसरी चौथी डिफरेंसेस करने जाएँ तो यहाँ पे क्या होता है कि ओवुलेशन जो है, ओवुलेशन एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में क्या करते हैं, देते हैं, लेकिन इसकी कंडीशन में आफ्टर क्वाइटस, एकदम बिल्कुल बाबू इसको नोट करना, आफ्टर क्वाइटस इट गिव्स क्या भाई, एक। लेकिन इसमें क्वाइटस नेसेसरी नहीं है कि क्वाइटस होने पे ही एक का मतलब ओवुलेशन फेज आएगा, मतलब कि वो फेज हर महीने में आना है, चाहे क्वाइटस हो, इंटरकोर्स हो या ना हो, लेकिन वो फेजेज आनी है, उनको एक देना है, ठीक है। तो अब अब आगे की तरफ जैसे ही हम लोग बढ़ते हैं तो चलो अपने पेज की तरफ चलते हैं। तो पेज में आपको यहाँ पे दिखता होगा बिल्कुल, ये पेज जो है, पेज में चलिए यहाँ कंडीशन क्या है कि इस पेज के बारे में जैसे ही अपन बात करें तो चलिए थोड़ा सा मैं इसको इधर की तरफ ले आता हूँ और इसको थोड़ा सा और छोटा करूँ, ठीक है ना। क्रोमोसोम के बारे में सब चीज़ बात कर लिए थे, गैमेट ट्रांसफ़र के बारे में बात कर लिए थे, थोड़ा सा गैमेट ट्रांसफ़र के कंडीशन में बात करेंगे, ठीक है। गैमेट ट्रांसफ़र के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे लिटिल बिट, और मियोसाइट के बारे में भी थोड़ा सा बात करेंगे। तो यहाँ पे मियोसाइट के बारे में जैसे ही बात करें अपन तो मियोसाइट के कंडीशन में क्या होता है कि मियोसाइट वो सेल होते हैं जो क्या करते हैं कि गैमीट का प्रोडक्शन करते हैं, मतलब कि डिप्लॉयड टाइप का सेल होता है और उसमें गैमीट के फॉर्मेशन करने की एबिलिटी होती है। मतलब कि गैमीट के फॉर्मेशन की बात करें तो गैमीट का फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ पे अपन बात करते हैं जैसे ही इसके कंडीशन में, जैसे यहाँ पे मियोसाइट की बात करते हैं तो गैमीट मदर सेल बोलते हैं, मतलब कि वो गैमीट फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, गैमीट बनाते हैं, incorporate get incorporated to the gamete, मतलब कि हाफ सेट ऑफ क्रोमोसोम यहाँ पे होता है। केयरफुली कह रहा है कि यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन था कि is there any relationship in number of chromosome in meiocyte and gamete, एकदम बिल्कुल है। मतलब कि जैसे हम मियोसाइट के बारे में कहते हैं तो हम जनरली अपन जानते हैं कि दो दो तरह के हमारे बॉडी में सेल होता है हमारे बॉडी के अंदर। एक तो सोमेटिक सेल होता है जिसे बॉडी सेल्स बोलते हैं, दूसरा जो है जर्मिनेटिव सेल होता है जो क्या करते हैं, जनरेट करते हैं, मतलब कि गैमीट को बनाते हैं, ठीक है ना। और मतलब कि वो सिर्फ और सिर्फ जो है गैमीट के प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो उसकी भी नेचर कैसा बाबू, टू एन, मतलब कि टू सेट ऑफ क्रोमोसोम जो होंगे तो क्या होगा, वो डिप्लॉयड होगा। तो यहाँ पे ये मतलब कि ये वाली जो है मियोसाइट के कंडीशन में बात करते हैं टू एन, लेकिन जैसे ही इसमें रिडक्शन डिवीजन होता है बाबू, क्या होता है, रिडक्शन डिवीजन होता है, तो क्या होती है, आपका गैमीट बन गया, तो इसमें क्रोमोसोम के नंबर घट करके कितने हो जाते हैं, हाफ हो जाते हैं। ये बातें समझ में आ रही है। तो अब कंडीशन क्या है कि यहाँ पे हमने कहा दिया कि बिल्कुल रिलेशनशिप है कि जो हमारा मियोसाइट होता है वो जर्मिनेटिव सेल्स होता है और डिप्लॉयड इन नेचर होता है, और इसी सेल में रिडक्शन डिवीजन होता है तो ये बनते क्या गैमीट को बनाते हैं, तो इसका chromosome number reduce to half हो जाता है, आधी हो जाती है, क्या हो जाता है, एन हो जाता है गैमीट में। तो दोनों में रिलेशन है कि गैमीट मतलब formed from meiocyte cell, germinal cells. इतने बात समझ में आ गया ना। अब कंडीशन क्या है बाबू, अब हमें गैमीट तो बना लिया, गैमीट की क्या करेंगे, गैमीट की ट्रांसफ़र करने की रिक्वायरमेंट है। अब गैमीट बना तो गैमीट की क्या करेंगे, ट्रांसफ़र करेंगे। तो गैमीट की ट्रांसफ़र कैसे होगा, इसके लिए आपको थोड़ा सा बात करना पड़ेगा कि गैमीट ट्रांसफ़र के लिए रिक्वायरमेंट होता है कि मेल और फीमेल पार्ट में एज मतलब कि ह्यूमन बीइंग के कंडीशन या अदर एनिमल के कंडीशन में बात करो तो transfer of gamete is responsible for the external genitalia, मतलब कि एक्सटर्नल जेनिटेलिया रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, तो गैमीट के ट्रांसफ़र के लिए। जैसे एज फॉर एग्जांपल अपन बात करें तो ह्यूमन बीइंग के कंडीशन में मेल के कंडीशन में पेनिस और फीमेल के कंडीशन में जो जहाँ पे डिपॉजिट करते हैं स्पर्म को, that is a female reproductive tract, that is a vagina, cervix, then uterus, then fallopian tube. वहाँ पे जा करके क्या करेंगे, गैमीट का फ्यूजन होगा। पहले तो हमें करना क्या है, अभी फ्यूजन नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ मतलब कि हम पहले पार्ट को कर रहे हैं कि events of sexual reproduction having a three phases, three events, one is a pre fertilization, fertilization and post fertilization. अब बात किसका करते हैं अपन, बात किसका कर रहे हैं, प्री फर्टिलाइजेशन की। तो इसमें दो स्टेप, एक तो गैमेटोजेनेसिस, दूसरा ट्रांसफर ऑफ गैमीट। तो गैमेटोजेनेसिस को अपन खत्म कर लिए। अब क्या आया, ट्रांसफर ऑफ गैमीट। गैमीट को कैसे ट्रांसफर करते हैं इसके लिए अपन बात करेंगे।
तो सबसे पहले जो बात करो कि आफ्टर फॉर्मेशन, मतलब कि male and female gamete must be physically brought together to facilitate the fusion of the gamete, that is known as क्या, फर्टिलाइजेशन। उसे क्या बोलते हैं बेटा, फर्टिलाइजेशन। अब चलिए, however you wonder how the gamete meet, मतलब कि बहुत ही जबरदस्त का मैकेनिज्म है कि गैमीट का फ्यूजन, गैमीट का मीटिंग कैसे होता है। सबसे बड़ी बात है, सबसे अहम बात है कि how meet gamete, ठीक है ना, कैसे मिलते हैं। तो इसके लिए देखो कंडीशन, मैंने एक लेक्चर बनाया जो आपका आ, आ, मतलब कुछ गड़बड़ी से जो है वो अपलोड नहीं हुआ, तो चलिए कोई बात नहीं, मैं फिर से उसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है ना। बहुत परेशानी होती है थोड़ा सा बच्चे, आप लोग जो है लाइक सब्सक्राइब शेयर ये सब बहुत ही मस्त है, जो काम कर रहे हैं इतना एफर्ट लगा रहे हैं तो बिल्कुल आपका ये ये फ़र्ज बनता है। चलिए एनीवेज, तो गैमीट के आ, मतलब कि मीटिंग के लिए फिजिकली मीट कैसे करेंगे, ये मिलेंगे कैसे, किस तरीके से मिलेंगे, तो मिलने के लिए कंडीशन है, सिनेरियो है कि भैया जब तक गैमीट में रिकॉग्नाइजेशन ना हो कि भैया मेल गैमीट फीमेल गैमीट आपस में फ्यूज करेंगे, अरे भाई तब तो जा कर के ये फर्टिलाइज करेंगे। यदि आपस में दोनों का सिंक्रोनाइजेशन नहीं है, दोनों की दोनों की आइडेंटिफिकेशन रिकॉग्नाइजेशन नहीं है, तो एकदम बिल्कुल नहीं मिल सकते। एज फॉर एग्जांपल अपन ह्यूमन की बात करते हैं तो ह्यूमन बीइंग के कंडीशन में क्या होता है कि भाई फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन मेल और फीमेल गैमीट पे ये दोनों के दोनों केमिकल्स होते हैं और एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करते हैं, then it will meet to one another, कि भाई पहचानते हैं कि हम दोनों एक ही जाति के लोग हैं, एक ही लोग हैं, तो आपस में क्या करेंगे, मीटिंग करेंगे, देन देन फर्टिलाइजेशन प्रोसीड, ठीक है ना। फर्टिलाइजेशन उसके बाद क्या होता है, प्रोसीड हो जाता है। तो इसी तरीके से सारे के सारे प्लांट के भी कंडीशन में क्या होता है कि pollen grain male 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 flower से, मेल फ्लावर से क्या पॉलन ग्रेन आया और फीमेल फ्लावर के स्टिग्मा पे जाकर के ड्रॉप होंगे, स्टिग्मा पे गिरे और वो क्या करेंगे, रिकॉग्नाइज करेंगे, तब जाकर के पॉलन ग्रेन क्या होगा, जर्मिनेट होगा। जर्मिनेट होने के बाद वो पॉलन ट्यूब निकालेंगे, पॉलन ट्यूब निकालने के बाद जाएंगे कहाँ पे, ओवरी के पास, और ओवरी में कहाँ पे, ओवरी में जाएंगे आपको किस जगह पे, ओव्यूल में, और ओव्यूल को क्या बोलते, एम्ब्रियो सेक। अरे समझ में आता क्या, मेगा स्पोरेंजियम बोलते, वहां पे एग होता और वहां पे जाकर के पॉलन ट्यूब में गैमीट होते, ठीक है ना, पॉलन ट्यूब में गैमीट होते, वहां पे रिलीज करते। तो कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइजेशन हुआ, then germinate the pollen grain on the stigma of the female flower. यदि रिकॉग्नाइजेशन नहीं होगा, वहाँ पे कैल्शियम मैग्नीशियम बहुत सारा चीज़ चाहिए और सारे केमिकल्स भी हैं जो क्या करते हैं उसको रिकॉग्नाइज करते हैं, तो जा करके वो पॉलन ग्रेन जर्मिनेट करती है स्टिग्मा पे, तब पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, तो पॉलन ट्यूब वहाँ पे गैमीट को भेजते हैं। समझ में आ रहा है ना मैकेनिज्म? बिल्कुल ईजी है बेटा, एकदम बिल्कुल ईजी है। आप, आप आगे चल के आगे वाले चैप्टर अपनी स्टार्ट होने वाली है रिप्रोडक्शन इन एंजियोस्पर्म, बस एक, एक आध लेक्चर है यहाँ पे, आ, मतलब कि जैसे ही अपन इसको ख़त्म करेंगे थ्योरेटिकल पोर्शन को तो एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है ना। फिर जो है बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है एक दो दिन में आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी, तो टेंशन नहीं लेने का। थोड़ा सा यहाँ पे बात करेंगे तो फर्टिलाइजेशन हो गया। फिजन की बात करें तो फिजिकली कम से कम क्या होगा कि आपको फैसिलिटेट करना पड़ेगा, उसको एक दूसरे से मैटिंग करवाने पड़ेगी, मिलाना पड़ेगा, तो, तो जा करके क्या होगा, गैमीट मिलेंगे तो जो है गैमीट का फ्यूजन होगा, then, then fertilization proceed, fertilization क्या होगा, प्रोसीड होगा, चलेगा आगे की तरफ। Majority of the organism male gamete क्या होता है, मोटाइल होता है, मेजोरिटी ऑफ द ऑर्गेनिज्म, लेकिन कुछ को छोड़ करके, जैसे अपने लोगों के लिए तो मेल गैमीट क्या है जी, मोटाइल है, बट फीमेल मोटाइल मतलब चलनशील है, मूव करता है, ठीक है ना। लेकिन फीमेल गैमीट की कंडीशन में क्या है, फीमेल गैमीट स्टेशनरी फिक्स है। रीजन है इसके पीछे कि इसमें कहीं ना कहीं मेल गैमीट में क्या होता है, टेल होता, उससे मूव करता, ठीक है ना, इसकी साइज छोटी होती, समझ में आ रहा। तो अब दूसरी कंडीशन क्या है कि जैसे फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल क्या होती है भाई, साइज में बड़ा होता है, ठीक है ना, और उसमें किसी तरह का टेल वील नहीं होता है, तो कहीं ना कहीं वो क्या होंगे, स्टेशनरी होगा, फिक्स होगा, अपनी जगह पे स्टैटिक होगा, ठीक है। अब सिनेरियो है क्या कि जैसे अब, अब बायोलॉजी में एक कंसेप्ट है कि एक यूनिवर्सल कंसेप्ट है कि भाई जो, जो, जो नंबर में ज़्यादा होगा वो साइज में क्या होगा, छोटा होगा। बिल्कुल स्पर्म हम जानते हैं कि एक इजैकुलेशन में two to three M L जो है स्पर्म की इजैकुलेशन होते हैं, और ईच इजैकुलेशन में two hundred to three hundred million sperm होते हैं। Only one sperm is responsible for the fertilization. तो ये बातें समझ में आ रहा है ना, चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पे हमने कहा कि मेजोरिटी ऑर्गेनिज्म का क्या होता है कि मेल गैमीट क्या होती है, मोटाइल होता है, और फीमेल गैमीट क्या होता है, नॉन मोटाइल होता है, स्टेशनरी होता है। लेकिन एक्सेप्शन है बेटा, एक्सेप्शन है, exception are few fungi, F से फ्यू और एफ से फंजाई एंड एल्गी, कुछ कुछ फंजाई कुछ एल्गी में in both type of gamete is a motile. दोनों के एल्गी और फंजाई में, कुछ कुछ एल्गी है कुछ कुछ फंजाई में क्या होता है, दोनों मेल गैमीट और फीमेल गैमीट दोनों मोटाइल होते हैं। There is a need for a medium through which a male gamete move, medium चाहिए। Several simple plants like algae, bryophytes, pteridophytes, ठीक है ना। यहाँ तक अपन बात करें तो खास करके ब्रायोफाइट्स के बारे में बोला जाता है amphibians of the plant kingdom बोला जाता है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है कि भैया वो तो होता है टेरेस्टेरियल प्लांट ब्रायोफाइट्स, बट इनको फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर चाहिए। अब वाटर चाहिए तो भैया आप जानते एम्फीबियन का एम्फी मतलब बोथ, मतलब कि टेरेस्ट्रियल हैबिटेट भी है और उसकी जो है मतलब कि एक्वेटिक भी है, पानी में भी और मतलब कि ज़मीन पे भी, दोनों के दोनों कंडीशन में है। लेकिन ये रहते ज़मीन पे, लेकिन इनको गैमीट के फ्यूजन के लिए चाहिए क्या? पानी चाहिए। That's why it is known as क्या amphibians of the plant kingdom. कहीं ना कहीं टेरिडोफाइट्स को भी माना जाता है, बट ब्रायोफाइट्स is absolutely उसको रिक्वायरमेंट होता है। यहाँ पे क्या कहा कि थैलोफाइटा में एल्गी को भी रिक्वायरमेंट है, ब्रायोफाइट्स को भी रिक्वायरमेंट है और टेरिडोफाइट्स को भी रिक्वायरमेंट है वाटर फॉर द फर्टिलाइजेशन। तो मीडियम चाहिए, तो मीडियम के रूप में क्या चाहिए जी? वाटर चाहिए। मीडियम मेल गैमीट मूव करते हैं सेवरल सिंपल प्लांट जैसे ब्रायोफाइट्स है, एल्गी है, टेरिडोफाइट्स है। Medium through which gamete is a trans gamete transfer takes place, large number of male gamete. अब जहाँ पे इस तरह की बातें हो रही है बाबू, उस जगह पे आपको बात करना पड़ेगा कि जब गैमीट की ट्रांसफ़र हो रही है तो वो मतलब कि जिसमें गैमीट की आ, मतलब कि बाहर में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो रही है, तो कहीं ना कहीं रीज़न होगा कि दोनों के दोनों मेल और फीमेल दोनों के दोनों गैमीट जो है ज़्यादा अमाउंट में होना चाहिए। बिल्कुल एब्सोल्युटली, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा सा क्या होता है कि कोई ऑर्गेनिज्म है उसको खा गया, या हो सकता है डेसिकेशन हो गया, डैमेज हो गया, तो आपको क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेनी नहीं बनाएंगे, लेकिन मतलब कि बहुत सारे ऐसे केसेस है जहाँ पे क्या होते हैं कि टोटल जो है फर्टिलाइज कर गए कहीं ना कहीं, तो बहुत ढेर सारे जो है बच्चे देंगे, ऑफस्प्रिंग बनेंगे, प्लांट बनेंगे। तो वही वही कह रहे हैं कि large number of male gamete however fails to reach the female gamete to compensate the loss of the gamete during the transport. ठीक है, the number of male gamete produces several thousands times the number of female gamete. समझ में आ रहा? तो यहाँ पे ये बातें हमारी हो गई। जैसे ही आगे की तरफ बढ़ेंगे बेटा तो हमें करना पड़ेगा बात, यहाँ पे अपन बात करते हैं थोड़ा सा, देखिए यहाँ पे एक बात है, ये बातें डिनोट करना है कि एक्चुअली ये देखिए मैं फिर से बताना चाहूँगा इस जगह पे, मतलब कि यहाँ थोड़ा सा आप गैमीट देख रहे हो ना, गैमीट देख रहे हो तो ये, ये दोनों के दोनों सिमिलर टाइप के गैमीट का फ्यूजन, क्लेडोफोरा इसका एग्जांपल है। Cladophora is a green alga, algae है, दोनों के दोनों फ्यूज किए, फ्यूज करने के बाद क्या बन गया, जायगोट बन गया, जायगोट बनने के बाद क्या बन गया, न्यू इंडिविजुअल बन गया यहाँ पे। लेकिन कंडीशन क्या है कि जैसे अपन बात करें तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है कि that is that shows the germination of the pollen grain on the stigma and it form the pollen tube. यहाँ पे वही, वही मैं फिगर दिखाने वाला हूँ, ये डायग्राम ये दिख रहा है, दिखा आपको, दिखा, बिल्कुल दिखा। यहाँ पे चलिए मैं आगे की तरफ बात करता हूँ, यहाँ पे आ जाइए आप, यहाँ पे आइए। जैसे ही बात करें अपने को तो in seeded plant pollen grain are can pollen grain, यहाँ पे आ जाइए, ठीक है। In seeded plant pollen grain are carry carriers of male gamete. बिल्कुल पॉलन ग्रेन के अंदर थोड़ा सा आगे चल के बताएँगे, देखिए देखिए ज़्यादा नहीं करूँगा कि ये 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 पॉलन ग्रेन है, ठीक है। ये क्या है, पॉलन ग्रेन है, और पॉलन ग्रेन के अं-, अंदर में क्या है कि न्यूक्लियस है, इसमें एक ही है, एक ही है, एक ही है। तो यहाँ पे क्या होता है कि कैरियोकाइनेसिस होता है बट साइटोकाइनेसिस नहीं होता है, लेटरली साइटोकाइनेसिस होता है। तो दो, यहाँ पे दो सेल बना देते हैं, एक छोटा सा सेल, एक बड़ा सा सेल। छोटे सेल को जर्मिनेटिव सेल्स बोलते और बड़े सेल्स को वेजिटेटिव सेल बोलते और ट्यूब न्यूक्लियस बोलते। यहाँ पे फिर से इसमें, यहाँ पे देखिए कैरियोकाइनेसिस हुआ, that means कि माइटोसिस हो रहा है, और क्या हो रही है तो इस जगह पे माइटोसिस होने के बाद दो, दो न्यूक्लियस तो बन गया, लिटिल बिट जो है साइटोप्लाज्म इसके चारों तरफ घेर लेता है, एक छोटा सा सेल बनाता है जो वेजिटेटिव सेल्स के साइटोप्लाज्म में फ्लोट करते रहते हैं, उसको नरिशमेंट वगैरह सब वही देते हैं। जैसे ही यहाँ पे गैमीट मतलब कि ये ये दो टू सेल स्टेज, तो जनरली कहा जाता है, आगे चल के देखना है कि मतलब कि जनरली जो फ्लावरिंग प्लांट है उसमें जो पॉलन ग्रेन जो सेड होता है टू सेल स्टेज में, मतलब forty sixty percent pollination takes place in two cell stage. Pollination करने का मतलब है कि shed of pollen grain in two cell stage, लेकिन इसको थ्री सेल्स बननी है। यहाँ पे एक बार और माइटोसिस होगा, तो बेटा इसको बनने के लिए इसको बनने के लिए एक बार मियोसिस हुआ था, पॉलन टेट्राड हुआ, उसको तोड़े तो एक से चार बना। अब कंडीशन है कि यहाँ पे एक बार माइटोसिस यहाँ पे हुआ, एक बार माइटोसिस यहाँ पे हुआ, तो कहने का मतलब एक मियोसिस और दो माइटोसिस तो बन गए क्या, एकदम मेल गैमेटोफाइट, मतलब कि ये तीन सेल आपको दिखेगा इसमें। तो वेजिटेटिव सेल्स क्या करेंगे, पॉलन ट्यूब को बना देंगे। तो आगे की बात है, थोड़ा सा आगे आ, आ, सोच लिए, कोई बात नहीं। ओव्यूल have egg, ovule के पास क्या होता है, एग होता है। अब pollen grain produce in anther, बिल्कुल सही बात है, पॉलन ग्रेन कहाँ पे, एंथर में बनी, एंथर में बनी, have to be transferred to the stigma, therefore it can lead to the fertilization. मतलब कि एंथर से सीधे पॉलिनेशन की आप लोग डेफिनेशंस क्या देते हो, pollination is a transfer of pollen grain from anther to stigma. Anther male reproductive part, stigma female reproductive part, यहाँ पॉलन ग्रेन लैंड करेंगे, ठीक है। It can lead to fertilization, but यहाँ पे बाइसेक्सुअल फ्लावर के बाइसेक्सुअल के कंडीशन में जैसे बात करें तो सेल्फ फर्टिलाइजिंग प्लांट है, मतलब कि बाइसेक्सुअल वो होता है जिसमें दोनों के दोनों सेक्स होते हैं, बाय मतलब दो, दोनों के दोनों सेक्स होते हैं, मेल सेक्स और फीमेल सेक्स दोनों। तो फर्टिलाइजेशन वहाँ पे पॉलिनेशन में कहीं दिक्कत नहीं जाने को है, मतलब कि एक ही फ्लावर पे मेल पार्ट और फीमेल पार्ट दोनों है, तो भाई तो उनको ज़्यादा तकलीफ नहीं जाएगा कि भैया पॉलन ग्रेन सेट हुआ तो डायरेक्ट जाएँगे कहाँ पे, फीमेल, फीमेल वाले के पास, मतलब कि स्टिग्मा पे। तो उसकी बेहतर एग्जाम्पल है मेंडल के भाई साहब की क्या, pea plant, garden pea plant, that is Pisum sativum is a scientific name of pea. Pea का जो वैज्ञानिक नाम क्या है, Pisum sativum.
Transfer of pollen grain to the stigma is relatively easy as anther and stigma are located close to one another. एक ही एक ही फूल में दोनों चीजें हैं। Pollen grain soon transfer the seed and come in contact with the stigma, but cross pollinations including the dioecious plant, जिसमें डायोसियस, डाय मतलब दो, रिसियस मतलब घर, मेल मेल पार्टनर अलग और फीमेल पार्टनर अलग, वाइफ अलग हस्बैंड अलग, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि उनको ट्रैवल करके जाना पड़ेगा और उसको ट्रैवलिंग एजेंसी को भी बुलाना पड़ेगा। That means कि पॉलिनेटिंग एजेंट को बुलाना पड़ेगा कि भैया आपको हमें हमारे पार्टनर तक पहुंचाना है। तो दो पार्टनर होते हैं, एक बायोटिक दूसरा अबायोटिक। मतलब बायोटिक हो गया जैविक जीव वाले, मतलब कि जो जिसमें लाइफ हो, मतलब कि हो सकता है इंसेक्ट हो, हम हो, हाथी हो, घोड़ा हो, स्नेल हो, मोलस्क हो, बैट हो, बहुत सारे है, बीज हो इंसेक्ट में, बीज मस्ट है। दूसरा मतलब कि अबायोटिक के कंडीशन में जो नॉन लिविंग है, ठीक है ना, अजैविक फैक्टर के बारे में बात करते हैं, तो जैसे विंड हो गया, वाटर हो गया, इसके थ्रू भी होता है। तो एक विंड पॉलिनेशन बोलते हैं, दूसरा आ, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अरे भैया दोनों तरह के, मतलब कि विंड पॉलिनेशन, दूसरा सोच के बताना। चलो आगे भी बात करेंगे। Specialized event is called pollinations. Transfer of pollen grain from anther to stigma. Pollen grain germinate on the stigma and pollen tube carry the male gamete. बिल्कुल मैंने वही बात किया है, यहाँ पे आपको दिखता होगा। तो अब थोड़ा सा मुझे भी दिखाना पड़ेगा कि यहाँ पे दिखाने के लिए क्या है। तो ये ये सारे के सारे बातें हो गया। पॉलन ग्रेन जर्मिनेट करता है स्टिग्मा पे और पॉलन ट्यूब बनाता है। पॉलन ट्यूब क्या करता है, कैरी करके ले जाता है मेल गैमीट को। कहाँ पे भैया, ओवरी के अंदर क्या है, ओव्यूल है, वहाँ पे डिस्चार्ज करता है मेल गैमीट को नियर the egg, egg के पास छोड़ता है सिनर्जिड्स भाई साहब, सिनर्जिड्स, ठीक है ना। तो in dioecious, in dioecious animal since male and female gamete are formed in a different individual. Dioecious मतलब हम लोगों की बात कर रहे हैं, एज फॉर एग्जांपल ह्यूमन। तो the organism must in must evolve a special mechanism for gamete transfer. उसके लिए है, बिल्कुल हम लोगों के कंडीशन में बता चुके हैं। Successful transfer of transfer and coming together of a gamete is essential for the most critical event of the sexual reproduction. बिल्कुल जब ट्रांसफर, ट्रांसफर के बाद गैमीट की फ्यूजन बहुत ही क्रूशियल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण इवेंट है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा आगे अपने को बात कर ही लेंगे, तो यहाँ पे चलिए थोड़ा सा बात करते हैं। यहाँ पे फर्टिलाइजेशन की बात करते हैं, तो फर्टिलाइजेशन की जैसे ही बात करो तो आपको यहाँ पे मिलेगा क्या कि फर्टिलाइजेशन, हमने प्री फर्टिलाइजेशन खत्म कर लिए, अब आ गया क्या फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन जो है सबसे ज़्यादा, सबसे वाइटल, सबसे महत्वपूर्ण जो है आ, मतलब कि फीच है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। It's must vital events of the sexual reproduction, perhaps the fusion of gamete. समझ में आ रहा है ना, ये यहाँ पे जो है फ्यूजन ऑफ गैमीट होता है, that is known as क्या फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन क्या बोलते हैं, fusion of male and female gamete is known as क्या fertilization. The process is called syngamy. तो सिंगेमी और फर्टिलाइजेशन दोनों के कंडीशन में मैंने बात किया कि दोनों बाबू क्या होता है, दोनों का दोनों जो है एक दूसरे के इंटरचेंजेबल है, मतलब सिंगेमी भी यूज कर सकते हैं और फर्टिलाइजेशन यूज कर, फर्टिलाइजेशन की जगह पे सिंगेमी, सिंगेमी की जगह पे फर्टिलाइजेशन, तो इंटरचेंजेबल है। मतलब कि syngamy result in the formation of zygote, दोनों फ्यूजन होंगे, fertilization leads to the formation of zygote, ठीक है। The term fertilization is also use for, use for this process, मतलब syngamy. Term syngamy, fertilization, syngamy and fertilization frequently use through interchangeably, मतलब दोनों एक दूसरे से इंटरचेंज करके आप यूज कर सकते हैं। कहीं टेंशन है? एकदम बिल्कुल नहीं होना चाहिए टेंशन। चलिए अब बात करते हैं थोड़ा सा कि what would happen if syngamy is not occurs, क्या होगा जब सिंगेमी नहीं होगा? तो बिल्कुल सी बात है जायगोट का फॉर्मेशन नहीं होगा, आगे नहीं बढ़ेगा। अब कंडीशन है कि बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म आपको मिलेंगे, मतलब कि बहुत सारे के कुछ मैं एनिमल में दूंगा एग्जाम्पल के कंडीशन में, जिसमें क्या होता है कि फर्टिलाइजेशन नहीं होती है फिर भी बच्चे क्या होते हैं, बन जाते हैं। फर्टिलाइजेशन नहीं होते हैं फिर भी क्या होता है, बच्चे बन जाते हैं। कंडीशन कैसा है, उस तरह के एनिमल में जो प्रोसेस होता है that is known as क्या, उसे क्या बोलते हैं, जो जो बिना फर्टिलाइजेशन का फीमेल गैमीट अंडा जो है डायरेक्ट बच्चे में बन जाएंगे, पार्थेनोजेनेसिस इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, पार्थेनोजेनेसिस इसको बोलते हैं। वही सारा के सारा किस किस में होता है इस तरह की बातें मैं बात करता हूँ। तो पार्थेनोजेनेसिस की सिचुएशन क्या है कि पार्थेनोजेनेसिस कितने तरह का होता है, थोड़ा सा मैं एक पेज लूँगा मतलब इसको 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 समझने के लिए। तो जनरली हम बात करते क्या कि आपको पेज लेने पड़ेंगे, पेज लेने पड़ेंगे। आ जाइए यहाँ पे, तो पेज में मैं थोड़ा सा मेंशन करूँगा यहाँ पे कि देखो बाबू, फर्टिलाइजेशन के कंडीशन में हम जानते कि पार्थेनोजेनेसिस मतलब कि बिना बिना जो है मेल गैमीट के फ्यूजन के वजह से ही पार्थेनो पार्थे अरे पार्थेनोजेनेसिस दो तरह का होता है, एक तो नेचुरल होते हैं और दूसरा आर्टिफिशियल होता है। नेचुरल भी तीन तरह के होते हैं, कंप्लीट, इनकम्प्लीट और पीडोजेनेसिस। कंप्लीट, इनकम्प्लीट और पीडोजेनेसिस। अब कंप्लीट के कंडीशन क्या है कि इसकी कंडीशन में जो भी ऑर्गेनिज्म बन रहे होते हैं सिर्फ और सिर्फ पार्थेनोजेनेसिस, इसमें, इसमें जो है फ्यूजन नहीं होती है गैमीट का बेटा। इसके लिए एग्जाम्पल है L S A lizard, Lacerta saxicola American lizard है। इसके कंडीशन में मेल गैमीट नहीं होते, मतलब मेल तो होता ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फीमेल गैमीट ही, फीमेल ही होती और फीमेल गैमीट देती है, उससे क्या बन जाता है, बच्चा बन जाता है। आ रहा है। अब कंडीशन है कि इनकम्प्लीट के कंडीशन, ये completely develop from the parthenogenesis, समझ में आ रहा है ना। तो मतलब ये कंडीशन क्या है कि हमने कहा कि पार्थेनोजेनेसिस दो तरह का होता है बेटा, एक तो, एक तो नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस, दूसरा आर्टिफिशियल पार्थेनोजेनेसिस। तो नेचुरल नेचर के द्वारा ऊपर वाले गॉड ऑलमाइटी वही करेंगे, भगवान करेंगे, अल्लाह करेंगे, सब करेंगे। तो मतलब कि यहाँ पे कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस की बात करते हैं तो कंप्लीट के कंडीशन में completely develop by the parthenogenesis, इसका बेस्ट एग्जांपल अपन क्या लिए, L S A lizard, Lacerta saxicola American lizard है, इसमें मेल होता ही नहीं, तो फीमेल ही क्या करते हैं, बच्चे बना देते हैं। Without fertilization that is known as parthenogenesis. Incomplete के कंडीशन बेटा बहुत ही ज़बरदस्त एग्जाम्पल है, आप, आप सब जानते हैं इसके बारे में। Male honey bee, male honey bee, honey bee तीन तरह का होता है, तीन तरह के हनी बी है, एक तो क्वीन है, दूसरा जो है ड्रॉन है, तीसरा वर्कर है। तीन तरह के हनी बी है। तो, अ, क्वीन, क्वीन जो है मतलब क्वीन जो है मतलब रानी जिसे बोलते हैं, रानी मधुमक्खी, आ, तो क्या होते हैं कि मतलब वो, वो फर्टाइल होती है और वो कंडीशन है कि वो डिप्लॉयड होती है, ठीक है। लेकिन मेल जो बना हुआ है सिर्फ और सिर्फ अंडा से ही क्या बन गया, मेल हनी बी बन गया, जिसे ड्रॉन बोलते हैं। तो क्या है इसका नेचर कैसा होगा, हैप्लॉयड होगा। भाई ये मेल गैमेट तो मिला ही नहीं, ठीक है ना। और वर्कर और क्वीन, क्वीन, क्वीन जो है ये, ये क्या है, डिप्लॉयड है, ठीक है ना। उसमें से वर्कर का काम क्या है, काम करना, नाम ही वर्कर है, वो बच्चे उच्चे पैदा नहीं करते, कहीं पार्टिसिपेट नहीं करते किसी में, वो सिर्फ काम करते हैं कि मधुमक्खी के छत्ता को केयर करेंगे, बच्चे को देखेंगे, रानी को खिलाएंगे, ठीक है, यही सारे के सारे बात है। यहाँ पे मेल का बनना क्या है, मेल पार्थेनोजेनेसिस से डेवलप होता है, बेस्ट एग्जाम्पल हो गया। यहाँ पे अपन बात करें जैसे जैसे बात करते पीडोजेनेसिस का, तो ये कम्प्लीटली जो है दो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म के फ्यूजन से ही क्या हो जाता है कि इसमें गैमीट पैमीट नहीं बनता है, दो ऑर्गेनिज्म ईस्ट के कंडीशन में होता है, दो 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 ऑर्गेनिज्म ही फ्यूज करके क्या करते हैं, एक न्यू न्यू ऑर्गेनिज्म बनाए, that is a paedogenesis. वो पीडोजेनेसिस मत करना कि सॉइल के फॉर्मेशन को पीडोजेनेसिस बोलते हैं, ठीक है ना। ठीक है, यहाँ पे आर्टिफिशियल की बात करते हैं तो आर्टिफिशियल के कंडीशन में क्या है कि आर्टिफिशियल पार्थेनोजेनेसिस इस टेक्स प्लेस है ना सी अर्चिन। यहाँ पे क्या करते हैं, सलाइन वाटर से थोड़ा सा ट्रीटमेंट करवाते हैं, इसमें एक से क्या बन जाता है, बच्चा बन जाता है। तो आर्टिफिशियली हमने किया, नेचर नहीं किया, अरे ऊपर वाले नहीं किया, हमने किया, ठीक है ना, आर्टिफिशियली किया, तो ये पार्थेनोजेनेसिस हो गया। अब क्या होता है बेटा कि फ्रूट भी क्या होते हैं, प्लांट में भी पार्थेनोजेनेसिस होता है, पार्थेनोजेनेसिस होता है, ठीक है। पार्थेनोजेनेसिस किसमें, फ्रूट में भी होता है। अब कंडीशन क्या है कि फ्रूट मतलब कि प्लांट में भी होता है, तो प्लांट में जो पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू फ्रूट बनते हैं उसको क्या बोलते हैं, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। क्या बोलते हैं, पार्थेनो, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। इसके लिए एग्जाम्पल है बनाना है, ग्रेप्स है, ठीक है ना, एप्पल भी डेवलप करा जाता है, ऑरेंज भी करा जाता है। सीड की least number of seed production के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है पार्थेनोजेनेसिस। अब चलिए थोड़ा सा बात करते हैं, उस पेज पे आते हैं जो आपकी पेज चल रही है। चलिए यहाँ पे देखने को मिलेगा कि पार्थेनोजेनेसिस। अब अब क्या कंडीशन है कि यहाँ, यहाँ जो थोड़ा सा बात करते हैं इस जगह पे, इस जगह पे बात करें कि what we have and syngamy नहीं, ये, ये, ये चीज़ें हो गई। अब क्या कह रहा है कि सिंगेमी ना हो तो जायगोट नहीं बनेंगे, ठीक है ना। तो कुछ कुछ ऐसा ऑर्गेनिज्म है, क्या कह रहा है कि और जबकि it has to be mention there is a some organism like a rotifers, ठीक है, honey bee, even some lizard, L S A lizard, तीनों का तीनों मैंने एग्जाम्पल दिया। बर्ड्स के कंडीशन में टर्की, फीमेल गैमीट, ठीक है ना, undergo the develop to form a new organism without fertilization, ठीक है ना। This event is known as क्या, पार्थेनोजेनेसिस। अब कह रहा है कि वेयर डज सिंगेमी अकर्स, कहाँ पे होती है सिंगेमी, इसके लिए बात करो, सिंगेमी कहाँ होती है। तो दो तरह का मतलब फर्टिलाइजेशन की बात करते हैं तो फर्टिलाइजेशन दो तरह का होता है, एक तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है, दूसरा इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। तो यदि फीमेल बॉडी के अंदर मेल और फीमेल की फ्यूजन होता है तो उसे इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहते हैं, और जब आउटसाइड द बॉडी होता है, जनरली एक्वेटिक होता है, तो उसे क्या बोलते हैं, मतलब कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। इंटरनल फर्टिलाइजेशन से बच्चे जो है बहुत ही सेफ्टी है, माँ के गर्भ के अंदर है, ज़्यादा वल्नरेबल नहीं है इन्वायरमेंट से, प्रेडेटर से। और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के कंडीशन में बाहर ही गैमीट होते हैं, तो कितने तो गैमीट के समय में डेसिकेशन और डैमेज हो जाते हैं, कितने एडल्टहुड तक जो है मतलब कि जवानी तक उनको क्या होता है, परेशानी होता है प्रेडेटर से, कोई भी ऑर्गेनिज्म खा जाएंगे, डेसिकेशन हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा, बहुत तरह की बातें हैं।
यहाँ पे जैसे ही बात करते हैं बेटा, सिंगेमी की बात करूँ तो एक्सटर्नल इंटरनल के बारे में बात कर लिए कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन इंटरनल फर्टिलाइजेशन, थोड़ा सा मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही पढ़ें पार्थेनोजेनेसिस हमारा हो गया। आ, ये है in most aquatic organism majority of algae and fishes certain amphibian syngamy occurs in an external medium that is water outside the body of organism that is external fertilization. Organism exhibit the internal fertilization, uh, external fertilization shows synchrony between the sexes and release a large number of gamete into the surrounding medium. Surrounding medium. Hmm. Internal fertilization. तो यहाँ पे जैसे ही बात करो बाबू कि मतलब कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन के कंडीशन में यहाँ पे हम लोग, अ, थोड़ा सा, अ, पीछे ही थे, एक्सटर्नल मीडियम हो गया था, मतलब इस पेज पे थे एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। अब, अब कंडीशन है क्या है कि जैसे ही अपन बात करेंगे कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के बारे में बात कर लिए कि ये एक्वेटिक में होता है जनरली, अ, अ, एल्गी है, फंसाया है, एम्फीबियंस है, इस सब के सब में होता है फर्टिलाइजेशन। इसमें क्या होता है, ज़्यादा दिक्कत होती है कि मतलब कि इसमें लार्ज नंबर ऑफ गैमीट, क्योंकि भाई सर्टेनिटी नहीं है, अ, कहाँ फ्यूज करेंगे, कितने फ्यूज करेंगे, तो इसमें जो है सराउंडिंग मीडियम में बहुत सारा जो छोड़ते हैं कहाँ पे वाटर में, in order to enhance the chance of the syngamy, syngamy को बढ़ाने के लिए ज़्यादा नंबर में दोनों के दोनों मेल और फीमेल दोनों गैमीट क्या करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा देंगे, ठीक है ना। This happens in the bony fishes, frogs, amphibians में भी। फ्रॉग क्या है, एम्फीबियन है, मछली और, अ, मेढक, where a large number of offspring produce. A major disadvantage is that of offspring, बच्चे जो है extremely vulnerable to the predators, threatening their survival up to the adulthood. मतलब कि जवानी तक इसको परेशानी है प्रेडेटर से, ठीक है। तो आगे करते हैं, आपको, अ, इंटरनल फर्टिलाइजेशन करेंगे, इंटरनल फर्टिलाइजेशन करेंगे।